नमस्कार दोस्तों 16 फरवरी 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन कौन सी न्यूज हम डिस्कस करेंगे। चार स्टेट्स के एंटी लिंचिंग बिल्स को अभी भी प्रॉपर तरीके से अप्रूवल नहीं मिला है। देखिए, जो मॉब वायलेंस होता है ना, लोगों ने भीड़ बनाई और भीड़ में जाके फिर कोई क्राइम कर दिया, लोगों को मार दिया, प्रॉपर्टी तोड़ी फाड़ी, तो ऐसे मॉब वायलेंस को रोकने के लिए और इन मॉब वायलेंस में जब किसी को मार दिया जाता है तो उसको बोलते हैं लिंचिंग। तो ऐसी लिंचिंग को रोकने के लिए एंटी लिंचिंग बिल पास किए गए थे चार स्टेट्स में, जिसमें से तीन अपोजिशन के, एक बीजेपी रूल्ड है। लेकिन इन चारों एंटी लिंचिंग बिल्स को अभी तक अप्रूवल नहीं मिला है केंद्र की सरकार की तरफ से। गवर्नर ने इन बिल्स को अप्रूवल के लिए भेजा था प्रेसिडेंट के पास, but ministry of home affairs की तरफ से अभी फाइनल अप्रूवल नहीं आया है। इस न्यूज को देखेंगे। फाइनली रशिया यूक्रेन से कुछ अच्छी न्यूज निकल के आ रही। रशिया ने यह बोला है कि हमने यूक्रेन के बॉर्डर्स के पास से कुछ सोल्जर्स वापस खींचे हैं। इस न्यूज को देखेंगे। इंडिया डिजिटल मैप प्रिपेयर कर रहा है हमारे देश के सारे गांवों के विलेजेस की, इसको देखेंगे। जनवरी में इंडिया के एक्सपोर्ट्स 25% बढ़े हैं और गोल्ड का इंपोर्ट कम हुआ है, इसको देखेंगे। मरीन पॉल्यूशन को इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर तीनों मिलके टैकल करने की कोशिश कर रहे हैं, इसको देखेंगे। फिर समक्का सरलमा Jatara festival के बारे में न्यूज है, इसे देखेंगे। फिर भाई रिसेंटली केंद्र की सरकार के ऊपर तेलंगाना के सीएम ने इल्जाम लगाया कि ये जो केंद्र की सरकार है ये उन पर्टिकुलर कंपनीज से बिजली खरीदने को बोल रही है राज्यों को जिन कंपनीज ने बीजेपी को फंडिंग दी है। तो काफी पॉलिटिकल स्टेटमेंट हो गया। इस रिस्पेक्ट में क्लैरिफिकेशन आया है केंद्र की सरकार की तरफ से, इस क्लैरिफिकेशन को समझेंगे। ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन नाम के इस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने इंडिया के ऊपर कम्युनल अटैक किया है। हिजाब रो को लेके इन्होंने स्टेटमेंट्स दिए हैं। ये बोला है कि इंडिया में माइनॉरिटीज को मारा जा रहा है, इस प्रकार के स्टेटमेंट्स बहुत गलत है और इसके लिए एमईए ने ओपनली इसको प्रोटेस्ट किया है। इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। और जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी में इंडिया क्या कर रहा है इसको देखेंगे। तो काफी सारी न्यूज है आज। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं। वर्ड ऑफ द डे है डिस्पैरेट। क्या मतलब होता है डिस्पैरेट का? Essentially different in kind, not able to be compared, असमान, भिन्न, बेसिकली एक दूसरे की जैसा नहीं, अलग। जैसे for example, an example of disparate is treatment when men are treated better than women in the work place. Work place में एक वुमेन के साथ कम अच्छा ट्रीटमेंट हो रहा है, मैन के साथ अच्छा हो रहा है, मतलब डिसिमिलर ट्रीटमेंट हो रहा है, डिफरेंट ट्रीटमेंट हो रहा है। ठीक है, तो डिस्पैरेट मतलब अलग, दूसरे से अलग। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, if possible for you please click the join button. आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Group पे आपको ये पर्टिकुलर पीपीटी की पीडीएफ भी मिल जाएगी। और जितना ज्यादा हो सके इस लेक्चर को शेयर करिए दोस्तों, क्योंकि आपके ज्यादा शेयर करने से यूट्यूब इस पर्टिकुलर वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ाता है और ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचती है।
चलिए, पहला news, anti mob lynching bills passed by four assemblies. देखिए, पिछले चार सालों में तीन स्टेट्स जो कि बीजेपी के राइवल, मतलब नॉन बीजेपी कैंप के लोग जो जो स्टेट्स हैं, जो सरकारें हैं, उन्होंने एंटी लिंचिंग लॉ लेके आया है और एक बीजेपी की सरकार वाला स्टेट लेके आया है। अब प्रॉब्लम यह है कि यूनियन गवर्नमेंट के सामने एक सवाल है कि भाई लिंचिंग को लेके अलग से नियम कानून निकाला जा सकता है। वैसे तो देखा जाए तो यूनियन गवर्नमेंट ने बोला है कि अभी के लिए इंडियन पीनल कोड में किसी भी क्राइम में लिंचिंग नहीं डिफाइन किया गया है। लिंचिंग देखिए, जिस समय पे इंडियन पीनल कोड बना था, कब बना था? 1860 में बना था और उसके बाद कोई बहुत मेजर अमेंडमेंट हुए नहीं है। तो लिंचिंग एक स्पेसिफिक क्राइम नहीं है इंडियन पीनल कोड के अंदर। और पहले होम मिनिस्ट्री ने पार्लियामेंट को 2019 में यह बताया था कि देखिए, चूंकि कोई अलग से डेफिनेशन नहीं है आईपीसी के अंदर लिंचिंग की, तो अभी के लिए सेक्शन 300 ऑफ the IPC और सेक्शन 302 ऑफ the IPC के अंदर हम लिंचिंग को ले सकते हैं। सेक्शन 302 मर्डर से रिलेट करता है और लिंचिंग में ऑब्वियस सी बात है, आप किसी को मारने की बात करो तो जो मर्डर वाले प्रोविजंस हैं वहां पे आप लिंचिंग के एक्यूज लोगों के ऊपर केस वगैरह चला सकते हो। 2017 में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने मॉब लिंचिंग को लेकर, हेट क्राइम को लेकर और काउ विजिलेंटिज्म, काउ विजिलेंटिज्म की कई बार सुना होगा कि ये न्यूज निकल के आती है कि काऊ को मार के उसका मीट बेच रहे थे तो लोगों को पता चल गया और उन्होंने जाके लोगों को मार दिया जो मीट बेच रहे थे काऊ का, तो इसको काउ विजिलेंटिज्म बोला गया है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो एनसीआरबी के पास मॉब लिंचिंग, हेट क्राइम और काउ विजिलेंटिज्म का कुछ डाटा था, पर डाटा पब्लिश नहीं हुआ, उसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया क्योंकि उस डाटा में रिलायबिलिटी नहीं थी। अब इस बीच में 22 दिसंबर को पास किया गया 2021 में झारखंड असेंबली के द्वारा prevention of mob violence and mob lynching bill 2021, जिसने यह बोला है कि तीन साल से लेके उम्र लाइफ पनिशमेंट, लाइफ इंप्रिजनमेंट को उम्र कैद नहीं बोलना चाहिए, मैंने पहले ही बताई बात, तो तीन साल से लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा हो सकती है under prevention of mob violence and mob lynching bill. अब इस बिल को गवर्नर का नॉड मिलना बाकी है। 5 अगस्त 2019 को राजस्थान की असेंबली ने पास किया था Rajasthan protection from lynching bill 2019। इसमें भी भाई लाइफ इंप्रिजनमेंट की सजा और एक से पांच लाख तक का जुर्माना हो सकता है। 30 अगस्त 2019 को वेस्ट बंगाल ने पास किया था the West Bengal prevention of lynching bill 2019। इसमें भी तीन साल से लेकर लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की सजा हो सकती है। और इसके अंदर एक West Bengal lynching compensation scheme भी अनाउंस की गई थी कि जिसके खिलाफ लिंचिंग हुई उसके फैमिली मेंबर्स को थोड़ा बहुत पैसा वगैरह दे दिया जाएगा। फिर 2018 में मणिपुर की असेंबली ने पास किया था Manipur protection from mob violence bill, जिसमें लाइफ इंप्रिजनमेंट तक की सजा दी गई थी। तो देखिए, मणिपुर, राजस्थान, वेस्ट बंगाल और झारखंड, ये चार ऐसे स्टेट्स हैं जो एंटी लिंचिंग लॉ लेके आ चुके हैं। तो अब ओवरऑल नजरें किसकी तरफ है? केंद्र की सरकार की तरफ है। एक आरटीआई एप्लीकेशन गई थी एमएचए के पास, ठीक है, कि भाई ये जो राजस्थान वाला बिल है ये आपके पास पेंडिंग पड़ा है। देखिए राजस्थान वाला बिल पास हो गया, Rajasthan protection from lynching bill governor के पास गया, गवर्नर ने इसको प्रेसिडेंट के पास नॉट के लिए भेज दिया। अब प्रेसिडेंट के पास नॉट के लिए भेजा तो जो भी बिल्स प्रेसिडेंट के पास नॉट के लिए आते हैं वो कंसर्न मिनिस्ट्री में जाके वेट होते हैं। तो लिंचिंग का लॉ क्राइम से रिलेटेड है तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में चला गया ये। अब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स में इसके ऊपर बातचीत हो रही है। किस किस की इसमें बातचीत हो रही है कि जो भी स्टेट का लॉ है वो सेंट्रल लॉ के साथ कहीं आप कह लो ये मतलब you know टकरा तो नहीं रहा, क्योंकि केंद्र का जो, जो लॉ है स्टेट का बनाया हुआ कोई भी लॉ सेंट्रल लॉ को वायलेट नहीं करना चाहिए। क्या नेशनल या सेंट्रल पॉलिसी या लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी से तो अलग तो नहीं जा रहा है लिंचिंग लॉ। अब देखिए हमारी केंद्र की सरकार के सामने एक बहुत बड़ा आप कह लो इशू है। इशू ये है कि भाई देखिए लिंचिंग को भी यहाँ पे एक क्राइम बनाने की जरूरत है। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामेंट से बोला था कि आप लिंचिंग को एक सेपरेट ऑफेंस बनाओ, और उस समय पे union home minister Amit Shah ने पार्लियामेंट को बताया भी था कि देखिए, अच्छा मैं आपको एक बात बता दूं, होम मिनिस्टर अमित शाह बने हैं 2019 में, तो अमित शाह जी ने बाद में बताया था, कंफ्यूज मत होना। तो इंडियन पीनल कोड 1860 में बना था, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, इन सब चीजों को अमेंड करने की बात कर रही सरकार और होलिस्टिक अमेंडमेंट्स होंगे, ये पहले अमित शाह जी बोल चुके हैं, बोल चुके हैं। तो most probably Indian penal code में अमेंडमेंट होगा, लिंचिंग की प्रॉपर डेफिनेशन यहाँ पे लाई जाएगी, ठीक है। ये जो चारों बिल्स हैं अभी इनके ऊपर क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है, क्योंकि बात यह है कि मणिपुर और राजस्थान इन दो स्टेटों के बिल प्रेसिडेंट के पास पेंडिंग पड़े हुए हैं, और ये जो आपका वेस्ट बंगाल और झारखंड का बिल है ये ओवरऑल गवर्नर के पास पेंडिंग पड़ा हुआ है। तो मोस्ट प्रॉब्ली एक बार लिंचिंग की डेफिनेशन डिफाइन कर देता है केंद्र की सरकार, तो आप कह सकते हो कि इन बिल्स को भी अप्रूवल यहाँ पे मिल जाएगा। कोई केंद्र की सरकार के पास ऐसा रीजन नहीं है कि वो इन बिल्स पे अप्रूवल ना दे। GS paper two government policies and intervention में ये न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट है भाई myths versus facts, ministry of power and MNRE, MNRE, MNRE मतलब ministry of new and renewable energy. देखिए तो union ministry of power and new and renewable energy R K Singh साहब ने तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव को यहाँ पे काउंटर किया है। के चंद्रशेखर राव ने बीजेपी सरकार के ऊपर यह इल्जाम लगाया है कि बीजेपी सरकार ओवरऑल राज्यों को ऊपर जबरदस्ती कर रही है कि ये राज्य उन कंपनियों से सोलर एनर्जी खरीदे जिन कंपनियों ने बीजेपी को फंडिंग दी है। अब जब इस प्रकार का इल्जाम लगा दिया के चंद्रशेखर राव ने, तो ऑब्वियस सी बात है केंद्र की सरकार की तरफ से स्टेटमेंट आना था। तो स्टेटमेंट में देखिए क्या बोला गया है, it is totally false that the central government forces any state to buy renewable energy from any particular developer. The states are free to hold their own bids and buy renewable energy from any developer based on those bids. तो मतलब राज्य की सरकार अपनी बिड निकाले, अपना ऑप्शन निकाले और उसके हिसाब से रिन्यूएबल एनर्जी परचेज करे। हम किसी भी राज्य के बिडिंग प्रोसेस में इंटरफेयर नहीं करते। ये बिडिंग निकालता कौन है? तो solar energy corporation of India इस बिडिंग को निकालता है, ओपन बिड्स निकालता है रिन्यूएबल एनर्जी के लिए। समय हर समय पे मतलब बिड्स हाईली कॉम्पिटिटिव होती हैं, बहुत सारी कंपनीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही होती हैं और ऑब्वियसली बात है राज्य उसी कंपनी से बिजली खरीदेगा जिसने सबसे कम रेट पे बिजली देने की बात की।
तो ये बात ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है। प्लस केंद्र की सरकार की तरफ से यह भी आया है कि भाई रेन्यूएबल एनर्जी परचेज ऑब्लिगेशन के ऊपर अगर आप सवाल उठाते हो, रेन्यूएबल एनर्जी परचेज ऑब्लिगेशन मतलब राज्यों को अगर बिजली खरीदनी है तो थोड़ी बहुत उसमें एक मिनिमम परसेंटेज उसमें रेन्यूएबल एनर्जी का होना चाहिए। तो केंद्र की सरकार ने बोला कि देखिए रेन्यूएबल एनर्जी परचेज ऑब्लिगेशन तो लगेगा, रीजन बीइंग कि हमने इंटरनेशनल कमिटमेंट किया है कि हम कन्वेंशनल एनर्जी से, फॉसिल फ्यूल से नॉन फॉसिल फ्यूल मतलब रेन्यूएबल एनर्जी की तरफ आएँगे। तो अब इस रिस्पेक्ट में सरकारी एजेंसीज को कुछ परसेंटेज तो रेन्यूएबल एनर्जी का खरीदना ही पड़ेगा। तो इसीलिए आरपीओ यहाँ पे मैंडेटरी है। एनवायरमेंट डिटेरियोरेट कर रहा है, एमिशंस बढ़ रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, तो हम एक मेजर कंट्री और हमें कहीं ना कहीं एनवायरमेंटल कमिटमेंट्स को पूरा करना है, इसीलिए हम लोग रेन्यूएबल्स को अडॉप्ट कर रहे हैं, इसीलिए रेन्यूएबल एनर्जी परचेज ऑब्लिगेशन है। इंडिया ने प्लेज किया है कि 2070 तक नेट जीरो हो जाएँगे, डेवलप्ड कंट्रीज का प्लेज है 2050 तक नेट जीरो हो जाएँगे। तो नॉन फॉसिल फ्यूल्स के अंदर जो सबसे बेस्ट पार्ट है वो है रेन्यूएबल एनर्जी। स्टेट्स अपने हिसाब से, अपनी बिड के हिसाब से रेन्यूएबल एनर्जी खरीद सकते हैं, केंद्र की सरकार का कोई भी प्रेशर नहीं है। फिर बात की जाएगी solar energy corporation of India की। ये एक कंपनी है Indian ministry of new and renewable energy के अंदर, और नेशनल सोलर मिशन को इंप्लीमेंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी है solar energy corporation of India के ऊपर। ये ओनली पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है जो कि सोलर एनर्जी सेक्टर में काम कर रही है। इसका टारगेट है गवर्नमेंट स्कीम्स को इंप्लीमेंट करना, वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम्स को इंप्लीमेंट करना। वायबिलिटी गैप फंडिंग क्या होती है? तो दिस इज अ ग्रांट, एक तरीके से आप कह सकते हो वन टाइम ग्रांट और डेफर्ड ग्रांट। तो किसी भी प्रोजेक्ट को कॉमर्शियली वायबल बनाने के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग दी जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि मैंने कोई एयरलाइन की कंपनी खोली किसी छोटे माइनर रूट पे, बड़े रूट पे नहीं, जैसे दिल्ली और मुंबई बड़ा रूट है, बहुत सारे लोग ट्रेवल करते हैं, लेकिन मैंने छोटा रूट पे मान लो एक कि कानपुर से फ्लाइट उड़ी और उतर गई आपकी जयपुर में, तो एक छोटा रूट कह सकते हो। तो इस छोटे रूट पे चलाने के लिए मैंने एक एयरलाइन खरीदी, एयरलाइन चलाई। अब मेरी एयरलाइन सस्टेनेबल नहीं है, तो उसको सस्टेनेबल बनाने के लिए सरकार की तरफ से फंडिंग आई, तो वो हो गई वायबिलिटी गैप फंडिंग। तो इस प्रकार की वायबिलिटी गैप फंडिंग भी दी जाती है solar energy corporation of India के द्वारा नेशनल सोलर मिशन के अंदर। अगर आप देखो तो रूफटॉप सोलर सेगमेंट, सरकारी बिल्डिंगों के ऊपर, घरों के ऊपर सोलर पैनल लगा के एक प्रकार का मिनी सोलर पावर प्लांट किसी एक पर्टिकुलर बिल्डिंग की छत पे लगा देना, इसको बोलते हो आप रूफटॉप सोलर सेगमेंट। तो रूफटॉप सोलर सेगमेंट को इंडिया भर में इंप्लीमेंट करवाने के लिए एसईसीआई ने बहुत स्टेप्स लिए हैं। ऑलरेडी अगर आप देखो तो अलग-अलग गवर्नमेंट स्कीम्स के अंदर 54 मेगावाट्स तक के rooftop solar projects already solar energy corporation of India लगवा चुका है। जीएस पेपर 2 और जीएस पेपर 3 में ये न्यूज आपको काम आएगी। Next, India slams OIC communal mindset on hijab rope. देखिए, ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन ने कुछ controversial comments with respect to India यहाँ पे दे दी हैं। अगर आप ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन की बात करो, ये second largest inter governmental organisation है यूनाइटेड नेशंस के बाद। इसके 57 इंटरनेशनल मेंबर स्टेट्स हैं। ओवरऑल इसको कलेक्टिव वॉइस और मुस्लिम वर्ल्ड कहा जाता है, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है इसमें जो भी मुस्लिम वर्ल्ड के आप कह लो ग्रीवांसेस हैं उसको यहाँ पे पॉइंट आउट किया जाता है। चूंकि सिर्फ धर्म के आधार पर यह ऑर्गेनाइजेशन बना है तो आप कह सकते हो कि ओवरऑल मुस्लिम की जो भी प्लाइट वगैरह है उसको ये देखेंगे। इंटरनेशनल पीस को प्रमोट करना, हार्मनी को प्रमोट करना। ये बना था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर 1969 में, जब रबात किंगडम ऑफ मोरक्को में एक समिट हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जेड्डा सऊदी अरेबिया में है। इंडिया इसका मेंबर नहीं है। हालांकि 2019 में इंडिया को as a guest of honour invite किया गया था 46 session of the council of foreign minister में, और उस समय पे सुषमा स्वराज जी जो कि हमारी फॉरेन मिनिस्टर थी वो यहाँ पे गई थी। पचासवीं सालगिरह थी OIC की 2019 में, तो इंडिया को इनवाइट किया गया था। ये पाकिस्तान के लिए एक बड़ा झटका था। बहरहाल यहां पे ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन ने इंडिया के अगेंस्ट थोड़े से ट्रिकी स्टेटमेंट दे दिए। एक तो हरिद्वार में जो धर्म संसद हुई जहां पे मुस्लिम्स की जेनोसाइड की बात की गई, इसको लेके ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन बोल रहा है। फिर ये जो लेटेस्ट हिजाब रो है इसको लेके ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कॉर्पोरेशन बोल रहा है। मतलब overall openly organisation for Islamic cooperation India के अगेंस्ट बोल रहा है, बोल रहा है इंडिया में हिंदुत्व ग्रुप्स मुस्लिम्स को मार रहे हैं। अब यहां पे ओवरऑल हमारी सरकार की तरफ से भी स्टेटमेंट गया। हमारी सरकार ने बोला कि जो 57 मेंबर का ब्लॉक है ये बहुत ज्यादा आप कह लो इमेच्योर तरीके से काम कर रहा है, वेस्टेड इंटरेस्ट के द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। ओके, वेस्टेड इंटरेस्ट यहां पे कौन होंगे, कौन हो सकते हैं OIC के मेंबर्स जो कि इंडिया के अगेंस्ट स्टेटमेंट लेके आ सकते हैं। तो एक पाकिस्तान हो गया, एक टर्की हो गया, इस प्रकार की कंट्रीज हैं जो कि ओपनली इंडिया के अगेंस्ट स्टेटमेंट देती नजर आती हैं। तो देखिए इंडिया ने क्या बोला है। India continues to be OIC, sorry, OIC continues to be hijacked by vested interest to further their nefarious propaganda against India. Okay, तो इंडिया के अगेंस्ट अपना प्रोपोगंडा चलाने के लिए कुछ countries organisation for Islamic cooperation के प्लेटफॉर्म का गलत फायदा उठा रही हैं, यह बताया गया है। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी। नेक्स्ट, भाई जनवरी में इंडिया का एक्सपोर्ट बढ़ा है और गोल्ड के इंपोर्ट घटे हैं, तो जो हमारी ट्रेड डेफिसिट है वो कंपैरेटिवली कम हो गई है। इंडिया का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट 34.5 बिलियन डॉलर बढ़ा है जनवरी में। अब तक अगर आपको मर्चेंडाइज का मतलब नहीं पता है, मैं पिछली दो तीन वीडियो में बता चुका हूं, नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ अपने शब्दों में what is the meaning of merchandise. तो भैया जनवरी 2022 में इंडिया का एक्सपोर्ट हुआ 34.5 बिलियन डॉलर का, जनवरी 2021 के कंपैरिजन में 25.3 परसेंट ज्यादा है, और जो हमारा इंपोर्ट है वो थोड़ा धीरे से बढ़ा है। बेसिकली अगर आप देखो तो जनवरी 2022 में जो हमारी ट्रेड डेफिसिट है, इंपोर्ट माइनस एक्सपोर्ट है, वो कितना है 17.4 बिलियन डॉलर। अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट से ज्यादा होते तो ट्रेड सरप्लस होती। ओके, अगर जनवरी में गुड्स का एक्सपोर्ट देखिए तो दिसंबर में हमने एक्सपोर्ट किए थे 37.81 बिलियन डॉलर के गुड्स, उससे थोड़ा कम है, उससे लगभग 8.75 डॉलर कम है। इंडिया का टारगेट है कि 2021-22 फाइनेंशियल ईयर में हम 400 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट करेंगे और पहले 10 महीने में हम ऑलरेडी 336 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट कर चुके हैं। तो ऐसा लग रहा है कि हम टच कर जाएंगे ये फिगर 400 बिलियन डॉलर का।
गोल्ड का इंपोर्ट घटा है। गोल्ड जनवरी में इंपोर्ट किया गया 2.4 बिलियन डॉलर का, कंपेरेटिवली कम है। अगर आप देखो तो दिसंबर 2021 में 4.72 बिलियन डॉलर का गोल्ड इंपोर्ट किया गया था, तो उसके कंपैरिजन में 2.4 बिलियन डॉलर तो थोड़ा कम नजर आ रहा है। तो बस इतना एक इंपॉर्टेंट फिगर है, इसको याद रखिएगा। अगर आप देखो तो नवंबर 2021 में सबसे ज्यादा ट्रेड डेफिसिट थी हमारी 22.9 बिलियन डॉलर की, उसके रिस्पेक्ट में अभी 17 बिलियन डॉलर है, फिर भी थोड़ी ठीक है। एक्सपोर्ट्स किस किस चीजों में बढ़े, तो कॉफी और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के जो एक्सपोर्ट है वो दुगने हो गए जनवरी में। कॉटन यार्न और हैंडलूम प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट 42.4% बढ़े। Readymade garments, man made yarn, leather and engineering goods ये 20 से 25% के बीच में बढ़े हैं जनवरी 2022 में when compare to January 2021। India का सर्विसेज एक्सपोर्ट कितना हुआ, तो जनवरी में 26.91 बिलियन डॉलर का सर्विस एक्सपोर्ट हुआ इंडिया का, जो कि जनवरी 2021 के कंपैरिजन में 55% ज्यादा है और जनवरी 2020 के कंपैरिजन में 46.6% ज्यादा है। सर्विसेज का इंपोर्ट भी आप कह सकते हो बढ़ा है। जनवरी 2022 में सर्विसेज का इंपोर्ट जनवरी 2021 के रिस्पेक्ट में 60.3% ज्यादा है, ठीक है, और जनवरी 2020 के रिस्पेक्ट में 45.3% ज्यादा है। सर्विस ट्रेड के एस्टिमेशंस के नंबर अभी अपडेट होंगे जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपनी ओवरऑल अपडेटेड रिपोर्ट निकालेगा। जीएस पेपर 3 इंडियन इकोनॉमी में ये डाटा आपको काम आ सकता है। Next, cabinet approves preparation for India's G twenty presidency. देखिए, यूनियन कैबिनेट जिसको लीड कर रहे थे प्रधानमंत्री मोदी जी, इन्होंने कहा है कि भैया जी ट्वेंटी सेक्रेटेरिएट इंडिया के अंदर बनाओ। ओवरऑल ये जो जी ट्वेंटी सेक्रेटेरिएट होगा, अभी देखिए समझिए, India will hold the presidency of G twenty from first of December 2022 तो थर्टीएथ ऑफ नवंबर 2023। तो एक साल का जो इंडिया का टेन्योर है ओवरऑल जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी का, वो आने वाला है। अब जब इंडिया जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट है तो कहीं ना कहीं इंडिया को अपने देश के अंदर कोई ना कोई एक सेक्रेटेरिएट बनाना पड़ेगा जहां से जी ट्वेंटी का सारा काम होगा। Okay, G twenty is the premier forum for international economic cooperation. Global economic governance में जो भी जी ट्वेंटी कंट्रीज में है ओवरऑल कहीं ना कहीं दुनिया भर की इकोनॉमी में उनका काफी एक मेजर रोल है और उसके लिए साल साल के बेसिस पे प्रेसिडेंसी घूमती है। इंडिया के पास प्रेसिडेंसी, तो इंडिया के अंदर इसका सेक्रेटेरिएट बनाया जा रहा है। एक साल के लिए सेक्रेटेरिएट इंडिया के अंदर रहेगा। यहाँ पे ministry of external affairs, ministry of finance और दूसरे मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स के लोग और डोमेन एक्सपर्ट्स यहाँ पे काम करेंगे। ये जो सेक्रेटेरिएट है फरवरी 2024 तक फंक्शनल रहेगा। जी ट्वेंटी के अंदर आता कौन कौन है, तो 19 कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन। अब सोचिए 19 कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन, और यूरोपियन यूनियन में खुद 25 से ज्यादा कंट्रीज हैं, तो कुल मिला के अच्छी खासी कंट्रीज आ गई जी ट्वेंटी के अंदर। International monetary fund, world bank के भी मेंबर्स यहाँ पे होते हैं। आप कह सकते हो कि जी ट्वेंटी में वर्ल्ड की लार्जेस्ट और एडवांस्ड इमर्जिंग इकोनॉमीज है। दो तिहाई दुनिया की पॉपुलेशन जी ट्वेंटी में आती है, 85% जीडीपी दुनिया का जी ट्वेंटी में आता है, 80% ग्लोबल इन्वेस्टमेंट, 75% ग्लोबल ट्रेड, ये सब जी ट्वेंटी में आता है। मेंबर्स कौन है जी ट्वेंटी के? तो Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Republic of Korea, Mexico, Russia, Saudi Arabia, South Africa, Turkey, United Kingdom, यूनाइटेड स्टेट्स और फाइनली यूरोपियन यूनियन। स्पेन इसका एक परमानेंट नॉन मेंबर इनवाइटी, तो प्रॉपर मेंबर नहीं है बट नॉन मेंबर इनवाइटी है, इसलिए सारे समिट्स को अटेंड करता है। GS paper two international groupings involving India's interest में न्यूज आपको काम आएगी। फिर भाई 15 फरवरी 2021 को हमारे जियोस्पेटिकल सेक्टर को डीरेगुलेट किया गया था। इसके बारे में कल मैंने द हिंदू एडिटोरियल में एक आर्टिकल डिस्कस किया था। अभी उसी के अंदर अगर आप देखो तो इंडिया ने प्लानिंग की है कि हम जितने हमारे 6 लाख Villages हैं इनके पैन इंडिया थ्री मैप्स बनवाएंगे। देखिए 6 लाख Villages के डिजिटल मैप्स होंगे और ओवरऑल 100 सिटीज के थ्री मैप्स होंगे। 6 लाख Villages के डिजिटल मैप्स और 100 सिटीज के थ्री मैप्स ये बना रहा है India. Union science minister Jitendra Singh साहब ने अनाउंस किया। ये एक साल हो चुका है अपडेटेड जियोस्पेटियल पॉलिसी गाइडलाइंस को रिलीज किए हुए। ये जो थ्री मैप्स है 100 सिटीज के, सिटीज के थ्री मैप्स जरूरी हैं क्योंकि सिटीज में जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है इस प्रकार की मैपिंग का वो बहुत ज्यादा है। एक ऑनगोइंग स्कीम चल रही है अभी मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की, जिसका नाम है Swamitva, survey of villages and mapping with improvised technology in village areas. इसको मोदी जी ने लॉन्च किया था अप्रैल 2020 में। तो इस पर्टिकुलर स्कीम के अंदर गांव के इलाके में पूरी की पूरी मैपिंग की जाती है, ओके। और नई गाइडलाइंस के अंदर प्राइवेट कंपनीज को इस मैपिंग के लिए कोई परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। पहले अलग-अलग मिनिस्ट्रीज से, सरकारी डिपार्टमेंट से, आप कह लो स्टेट के सरकार से इसकी परमिशन लेने की जरूरत पड़ती थी, लेकिन अब आप ड्रोन के इस्तेमाल से लोकेशन मैपिंग की एप्लीकेशंस का यूज करते हुए इन इलाकों की मैपिंग कर सकते हो। आपको बस अपने आप को रजिस्टर कराने की जरूरत है एक जगह पे, हर जगह आपको परमिशन लेने के लिए जरूरत नहीं है। जो ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन बेस्ड सिस्टम यहां पे बनाया जाएगा मैप में, उसमें forest management, disaster management, electrical utilities, land records, water distribution, property taxation, ये सारे फैसेट्स इन्वॉल्व होंगे। इंडिया का जियोस्पेटिकल मार्केट 2020 में लगभग 23,000 करोड़ का था और ऐसा कहा जा रहा है कि 2025 तक 36,300 करोड़ पहुंच जाएगा। ये जो स्वामित्व स्कीम है इसमें हो क्या रहा है, तो लैंड पार्सल्स की मैपिंग रूरल इलाकों में, गांव के इलाकों में, ताकि कौन सा लैंड किसकी ओनरशिप के अंदर है ये पता चल सके। और इस रिकॉर्ड के हिसाब से अलग-अलग जो डेवलपमेंटल और वेलफेयर स्कीम्स चलाई जाती हैं गांव के इलाके में, वहां पे भी हम बेनिफिशरीज को पॉइंट आउट कर सकें, आइडेंटिफाई कर सकें कि हाँ इसको मदद जानी चाहिए, इसको मदद नहीं जानी चाहिए। अब तक 1 लाख Villages की डिजिटल मैप्स तैयार हो चुके हैं। देखिए सर्वे हो चुकी है 1 लाख Villages में, 77,527 Villages के डिजिटल मैप तैयार हो चुके हैं। 6 लाख Villages के डिजिटल मैप्स तैयार करने हैं। लगभग 27,000 Villages में प्रॉपर्टी कार्ड्स तक बांटे जा चुके हैं। स्वामित्व पोर्टल के ऊपर इंफॉर्मेशन अपडेट हो चुकी है। मतलब ओवरऑल जब ये एक्सरसाइज पूरी हो जाएगी, स्वामित्व पोर्टल के ऊपर ये चीज अपडेटेड होगी कि कौन से विलेज में, कौन से रूरल इलाके में कितनी जमीन किस इंसान की है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। GS paper two government policies में न्यूज काम आएगी।
फिर अगली न्यूज है भाई, India Australia and Singapore come together. भाई भारत की सरकार ने ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर की सरकार के साथ मिलकर एक इंटरनेशनल वर्कशॉप की है to combat marine pollution, focusing on marine plastic debris. तो मेरीन प्लास्टिक डेब्रिस से होने वाले पॉल्यूशन को रोकने के लिए ये तीनों सरकारें मिल गई हैं। तो भैया रिसर्च करना, मॉनिटर करना, एसेस करना मैरीन लिटर को, सस्टेनेबल सॉल्यूशंस लेके आना ताकि global marine plastic pollution issue को रोका जा सके। इसके लिए चार मेजर सेशंस हुए थे। Magnitude of marine litter problem monitoring programme and research on plastic debris in the Indo Pacific region, ये एक। दूसरा बेस्ट प्रैक्टिसेस एंड टेक्नोलॉजीज, ये दूसरा। तीसरा solution to prevent plastic pollution, ये तीसरा। चौथा polymer and plastics technology and innovation and opportunities for regional cooperation to remediate और स्टॉप प्लास्टिक पॉल्यूशन। ये चार सेशंस हुए थे, याद करने की जरूरत नहीं है। ओवरऑल ईस्ट एशिया समिट की कंट्रीज की जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके बीच में यहाँ पे बातचीत हुई कि कैसे इस मरीन लिटर को रोका जा सके, और तीन सरकारों ने यहाँ पे लीडरशिप दिखाई, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और सिंगापुर ने। ईस्ट एशिया समिट क्या है? तो ये एक प्रीमियर फोरम है डिस्कशंस के लिए, इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक इश्यूज के ऊपर यहाँ पे डिस्कशन होता है उन कंट्रीज की जो कि ऑब्वियसली बात है इंडो पैसिफिक में आती हैं। 2005 से ईस्ट एशिया समिट काम कर रही है। Regional peace, security, closer regional cooperation और प्रॉस्पेरिटी की यहाँ पे बात होती है। ओके, जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर है इंडिया के श्री नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने अनाउंस किया था agenda of providing promoting maritime cooperation in the wider Indo Pacific region fourteen AS. तो चौदहवीं ईस्ट एशिया समिट जब बैंकॉक नवंबर 2019 में हुई थी, उस समय पे मैरीटाइम कॉपरेशन को प्रमोट करने की बात की थी मोदी जी ने। और अब यहाँ पे ईस्ट एशिया समिट के प्लेटफॉर्म को यूज करके मैरीन पॉल्यूशन को बहुत प्रोएक्टिवली काउंटर करने की कोशिश कर रही है सरकारें। ईएस के बारे में यहाँ पे बेसिक जानकारी, 18 मेंबर्स हैं ईएस में, आप देख सकते हो कि कौन-कौन से 18 मेंबर्स हैं। 10 एशियान के मेंबर्स और उसके अलावा Australia, China, India, Japan, New Zealand, Republic of Korea, Russia और United States. Okay, GS paper two, GS paper three में न्यूज आपको काम आएगी। फिर यहाँ पे एक और जो फेस्टिवल है वो न्यूज में है और वो है ट्राइबल फेस्टिवल। कौन सा ट्राइबल फेस्टिवल? चार दिन का मेदारम Jatara festival. ये तेलंगाना की मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। वेडनेसडे को शुरू हो रहा है। एक करोड़ डिवोटीज यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे जो डिवोटीज हैं अपने सर के ऊपर जैगरी लेके चलते हैं अपने ही वजन जितनी। याद रखिएगा चार दिन का फेस्टिवल है मेदारम Jatara festival, तेलंगाना की मुलुगु डिस्ट्रिक्ट में यह मनाया जाता है। इसको आप समक्का सरलम्मा जतारा भी बोलते हो या फिर समक्का सरका जतारा या मेदारम जतारा। जो हिंदू ट्राइबल गॉडेसेस हैं उनको यहाँ पे याद किया जाता है इस पर्टिकुलर फेस्टिवल। गॉडेसेस का नाम है समक्का एंड सरलम्मा। तो इन ट्राइबल गॉडेसेस को याद करने के लिए ये जो Jatara festival है इसको यहाँ पे ट्राइबल्स मनाते हैं। ओवरऑल कोया ट्राइब प्रीस्ट इसको मनाते हैं कोया कस्टम्स और ट्रेडिशंस के हिसाब से। ये जो मेदारम नाम की जगह है ये इतु इतुर नगरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में है जो कि दंडकारण्य रीजन में आता है। अगर इस पर्टिकुलर फेस्टिवल को नेशनल फेस्टिवल बना दिया जाता है तो कल की डेट में इसको यूनेस्को की इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज लिस्ट में भी जगह मिल सकती है। इसकी कोशिश की जा रही है कुछ प्लेयर्स के द्वारा। जिस पेपर वन में न्यूज आपको काम आएगी।
और आज की आखिरी न्यूज, रशिया ने अनाउंस किया है कि ये कुछ ट्रूप्स को वापस खींच रहे हैं। 15 फरवरी को रशिया की तरफ से न्यूज आ रही है कि यूक्रेनियन बॉर्डर के फॉरवर्ड बेसिस में जो ट्रूप्स डिप्लॉयड थे कुछ ट्रूप्स को वापस खींचा जा रहा है। बहुत इंटेंस डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हुए हैं। डर था कि रशिया कभी भी अटैक कर सकता है। मॉस्को ने एक लाख ट्रूप्स यहाँ पे डिप्लॉय कर रखे थे, तो यहाँ पे एक अच्छी न्यूज निकल के आ रही है फाइनली कि रशिया थोड़े बहुत ट्रूप्स को पुल बैक कर रहा है। अब एग्जैक्टली कितने ट्रूप्स पुल बैक किए हैं इसके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन है नहीं, अलग अलग मीडिया हाउसेज अलग अलग रिपोर्ट कर रहे हैं। जर्मन चांसलर ओलाफ शोल्स भी recently Russian president Vladimir Putin से 15 फरवरी को मिले और ओवरऑल बातचीत करी। आगे मॉस्को में भी बातचीत होगी। कोल्ड वॉर के बाद से अगर वेस्टर्न कंट्रीज और रशिया के बीच में हालात सबसे ज्यादा बिगड़े हैं तो वो यही समय है। इस समय पे ऑलमोस्ट ये तय था कि रशिया कभी भी यूक्रेन के ऊपर अटैक कर देगा और कीव तक पहुंच जाएगा 15 दिन के अंदर। हालांकि अभी तक ऐसा नहीं हुआ है और भगवान की दया से ऐसा नहीं हो। वॉर बहुत खतरनाक चीज है, लाखों की तादाद में जानें चली जाती हैं। ऑलरेडी जो रशिया का ईस्टर्न रीजन है, ये आप देख सकते हो, डोनेट्स, डेबाल्टसेवे, लुहांस्क और पेट्रिस्का, यहाँ पे रशियन रेबल्स रहते हैं। Russian rebels in the sense कि यहाँ पे जो लोगों की एथनिसिटी है रशियन है, तो इस पर्टिकुलर इलाके में रहने वाले जो ज्यादातर लोग हैं वो चाहते हैं हम रशिया के साथ मिल जाएं। यूक्रेन उनको अपने पास रखे। वैसे तो बॉर्डर पे यूक्रेन की फोर्सेस ही डिप्लॉयड है, लेकिन एक ऐसा इलाका जहां पे लोग ही रशिया के साथ मिलना चाहते हैं उसके ऊपर कैसे कंट्रोल करोगे? तो इस बॉर्डर के ऊपर रशिया अपनी फोर्सेस जमा के बैठा है लाख की, कभी भी अटैक हो सकता है। कुछ दिन पहले ही, कल ही इनफैक्ट मैं न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था कि बॉर्डर इलाकों में जो रहने वाले यूथ्स है ना, वो अपने यूक्रेनियन सोल्जर्स के लिए वहां पे टनल्स खोद रहे हैं ताकि उन टनल्स के अंदर बैठ के यूक्रेनियन सोल्जर्स जंग लड़ सके। यूक्रेनियन सोल्जर्स को पीछे से सप्लाईज दे रहे हैं। तो ओवरऑल इस जगह पे चीजें शांत हो जाएं, लड़ाई ना हो, यही हम उम्मीद कर सकते हैं। रशियन यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर ऑलरेडी विनीत सर एक वीडियो बना चुके हैं। रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट मेरे नाम के साथ सर्च मार दीजिए, आपको पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी, इसको देख लीजिए, आपको और भी नॉलेज मिलेगी। GS paper two international relations में न्यूज आपको काम आएगी। So thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस लेक्चर को शेयर करिएगा। I hope आपको इस प्रकार के नॉलेजफुल लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर देना और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करना। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।